हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Sahosoft Solutions पर और आप देखना शुरू कर चुके हैं React 18 का फुल tutorial सीरीज। आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि JSX में एट्रीब्यूट को कैसे ऐड किया जाए, यानी कि how to add HTML attribute in JSX। यानी कि हम लोग आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं कि हम जब JSX का कोड लिखते हैं तो उसमें HTML के टैग एंड इनपुट्स होते हैं, तो उसमें एट्रीब्यूट को कैसे ऐड किया जाए। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो हम लोग देखने वाले हैं how to add attributes in JSX। देखिए, तो एट्रीब्यूट को कैसे ऐड की जाए, किया जाए JSX के अंदर, उससे पहले आपको जानना चाहिए, बहुत लोगों का आइडिया नहीं होगा कि HTML attribute होता क्या है। ठीक है, तो आप लोग देखिए, HTML attribute are a special word which provide additional information about the element। यानी कि एलिमेंट का ये एडिशनल, एडिशनल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है कौन, HTML का एट्रीब्यूट। ठीक है, और ये जो HTML का, का जो एट्रीब्यूट होता है इसको हम लोग की एंड वैल्यू पेयर के रूप में लिखते हैं, की वैल्यू पेयर के रूप में लिखते हैं। जैसे आईडी और आईडी और असाइन का साइन यानी कि इक्वल का साइन और उसमें वैल्यू देते हैं। ठीक है, यानी कि की एंड वैल्यू पेयर के रूप में आप HTML का एट्रीब्यूट सेट करते हैं। ठीक है, और आप एक एलिमेंट पर मल्टीपल एट्रीब्यूट सेट कर सकते हैं और दो एट्रीब्यूट के बीच में आपको एक स्पेस देना होगा। ठीक है, ये इसके कुछ रूल्स हैं जिसको कि आपको फॉलो करना होगा। ठीक है, और ये जो एट्रीब्यूट्स है ये उस एलिमेंट का बिहेवियर डिफाइन करता है, एडिशनल इंफॉर्मेशन है, और उस एलिमेंट का, जिस एलिमेंट पर आप ये एट्रीब्यूट सेट करेंगे उसका ये बिहेवियर डिफाइन करेगा। अब सपोज कर लीजिए कि मैंने एक HTML का इनपुट टैग ले लिया और उस पर मैं टाइप में दे दूंगा टेस्ट, तो वो इनपुट टेक्स्ट बॉक्स बन जाएगा। अगर उसे इनपुट में टाइप में दे दूंगा मैं पासवर्ड, तो पासवर्ड के लिए टेक्स्ट बॉक्स बन, टेक्स्ट बॉक्स, टेक्स्ट बॉक्स बन जाएगा। अगर उसी इनपुट में टाइप में दे दूंगा बटन, तो वो बटन बन जाएगा। ठीक है, तो ये सारी चीज आप लोगों को पता होना चाहिए। ठीक है, और आई थिंक आप लोगों को क्लियर हो गया होगा कि एट्रीब्यूट्स क्या होता है HTML में। ठीक है, लेकिन हम लोग आज बात करने वाले हैं कि JSX में एट्रीब्यूट को कैसे ऐड किया जाए। ठीक है, तो देखिए, JSX allow us to use attribute with the HTML attributes just like we do with normal HTML। जैसे आप लोग नॉर्मल HTML में हम लोग नॉर्मली एट्रीब्यूट को सेट करते हैं, ठीक उसी तरीके से ही हम लोग JSX में भी एट्रीब्यूट को सेट करते हैं। ठीक है, but instead of the normal naming convention of HTML, JSX use camel case naming convention for attributes। बस इतना मात्र का अंतर होता है, और लेकिन थोड़ा बहुत और अंतर होता है, धीरे धीरे आप लोगों को समझ में आएगा। नेमिंग कन्वेंशन को लेकर के, जैसे कि HTML में जो जब हम लोग एट्रीब्यूट लिखते हैं तो लोअर केस में लिखते हैं।
ठीक है, लेकिन वही एट्रीब्यूट जब आप जेएसएस के अंदर लिखिएगा तो कैमल केस में हो जाएगा। ठीक है, कैमल केस क्या होता है, जैसे अगर हमें लिखना है मान लीजिए क्या आ, दो वर्ड जैसे, ठीक है, तो उसका जो फर्स्ट वर्ड का जो फर्स्ट वर्ड बिल्कुल लोअर केस में रहेगा, सेकंड वर्ड का जो पहला कैरेक्टर होगा वो अपर केस में होगा। जैसे टैब इंडेक्स, टैब इंडेक्स तो टैब का T A B small letter में रहेगा और उसके बाद जो इंडेक्स है इंडेक्स का आई कैपिटल कैपिटल लेटर में होगा, तो ये क्या हो जाएगा, कैमल केस में हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए देखते हैं कि कैसे करेंगे, सब कुछ को मैं लाइव एग्जांपल दिखाऊंगा। देखिए इसके अलावा कुछ ऐसे एट्रीब्यूट्स हैं, कुछ ऐसे एचटीएमएल के एट्रीब्यूट्स हैं जिसका नाम हमें चेंज करना पड़ता है जब हम उस एट्रीब्यूट को जेएसएस के अंदर लिखते हैं। तो जैसे क्लास, क्लास भी क्या है, एट्रीब्यूट है। ठीक है, तो जब हम क्लास को जेएसएस के अंदर लिखते हैं तो उसका हमें नाम चेंज करके क्लास नेम लिखना पड़ता है। ऐसा इसलिए कि क्योंकि जेएसएस के अंदर हम लोग एचटीएमएल और जावास्क्रिप्ट दोनों को मिक्स करके कोड करते हैं, और ये जो क्लास कीवर्ड है ये एचटीएमएल के अंदर भी है, एचटीएमएल के अंदर भी हम लोग सीएसएस को अप्लाई करने के लिए यूज करते हैं। ठीक है, और यही क्लास कीवर्ड जावास्क्रिप्ट के अंदर भी होता है। ठीक है, तो रिएक्ट के कंपाइलर को समझ में नहीं आएगा कि आप किस क्लास की बात कर रहे हैं, एचटीएमएल वाला क्लास की बात कर रहे हैं या जावास्क्रिप्ट वाला क्लास की बात कर रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, जो एचटीएमएल वाला जो वाला जो क्लास है उसको हम लोग रीनेम करते हैं, क्या लिखते हैं, क्लास नेम, और जो जावास्क्रिप्ट वाला जो क्लास है उसको हम लोग क्लास ही रहने देते हैं, थोड़ा सा डिफ्रेंशिएट कर देते हैं ताकि कंपाइलर को समझने में आसानी हो जाए कि क्लास नेम का मतलब सीएसएस वाली क्लास और सिंपल क्लास का मतलब जावास्क्रिप्ट वाला क्लास। ठीक है, तो चलिए एक एक चीज का हम लोग यहाँ पर लाइव एग्जांपल करके दिखाते हैं कि कैसे एट्रीब्यूट सेट करते हैं। देखिए एट्रीब्यूट को सेट करने के लिए भी दो तरीका, ठीक है, एक एज ए स्ट्रिंग यानी कि स्ट्रिंग के रूप में हम लोग दे देंगे, एक दूसरा क्या एज ए एक्सप्रेशन। ठीक है, तो चलिए इन डीप तो हम लोग दिखाते हैं कि कैसे हम लोग एट्रीब्यूट को सेट करते हैं, ठीक है, लाइव। तो चलिए सबसे पहले चलते हैं हम लोग VS Code पर, जहां पर हम आप लोगों को एक एक चीज का कोड करके दिखाता हूं। ठीक है, तो मैं ओपन कर लिया VS Code। ये जो कोड है ये पिछले वीडियो का है, मैंने इसको हटा दिया। जैसा कि आप लोग का आइडिया है कि ये वी वी टाइप के द्वारा बनाया गया है, क्रिएट वी टाइप के द्वारा, क्रिएट वीट के द्वारा, ठीक है। और ये मेन कंपोनेंट है, ये ऐप कंपोनेंट है। इस मेन कंपोनेंट पर हमने ऐप कंपोनेंट को इंपोर्ट किया हुआ है डिफॉल्ट। तो यहाँ पर मुझे एक कंपोनेंट बनाना पड़ेगा, नाम देता हूँ क्या, एक्सपोर्ट डिफॉल्ट क्या फंक्शन ऐप, ठीक है, ऐप, ठीक है। तो ये क्या बना दिया हमने, ऐप कंपोनेंट बनाया। इसमें मैं क्या करता हूँ, रिटर्न।
ब्रैकेट के अंदर क्या लिखूंगा, मान लीजिए मैंने फ्रेगमेंट ले लिया, ठीक है, और यहाँ पर सपोज कर लीजिए मैं लेता हूँ क्या, एक इनपुट, इनपुट देख लीजिए ये, ये एक एचटीएमएल का टैग है, एलिमेंट है, ठीक है। अब इसके अंदर हम एट्रीब्यूट कैसे लिखते हैं, एट्रीब्यूट इसका क्या हो जाएगा, जैसे आईडी, आईडी एट्रीब्यूट हो गया, यही हो गया क्या, की एंड वैल्यू पेयर। आईडी में मान लीजिए मैंने दे दिया क्या टीएस, आईडी में दे दिया हमने टीएसटी नेम, टीएसटी नेम, ठीक है। तो ये आईडी क्या है, एट्रीब्यूट है, और इसका वैल्यू क्या होगा, टीएसटी नेम। ठीक उसी तरीके से इसका नेम एट्रीब्यूट, ये देखिए ये नेम क्या हो गया, एट्रीब्यूट हो गया, और यहाँ पर दे दिया हमने क्या, आ, फुल नेम दे दिया, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ये नेम एट्रीब्यूट हो गया, इसका वैल्यू ये हो गया, ये सब एट्रीब्यूट है, ठीक है। जैसे यहाँ पर लिखा हमने क्या, वैल्यू, वैल्यू क्या है, एट्रीब्यूट, वैल्यू में दे दिया हमने क्या है, अजीत सिंह, ठीक है। तो यहाँ पर कितने एट्रीब्यूट हो गए, एक एट्रीब्यूट, दो एट्रीब्यूट, तीन एट्रीब्यूट, और हर एक दूसरे एट्रीब्यूट के बीच में क्या हमने स्पेस को मेंटेन किया हुआ है। अगर आप टच कर देंगे ऐसे तो ये काम नहीं करेगा, ठीक है। आपको एक स्पेस एटलीस्ट देना होगा, ठीक है। देख लीजिए अब इसको हम रन करके दिखाते हैं। रन करने के लिए क्या लिखते हैं हम लोग, npm run dev, ठीक है। तो ये एक हमें पोर्ट पर रन करके देगा। देखिए ये पोर्ट हम कॉपी कर लेते हैं, कॉपी करा हमने, ब्राउजर पर मैं आता हूँ, पेस्ट करा हमने, और आप यहाँ पर देख लीजिए एक टेक्स्ट बॉक्स, टेक्स्ट बॉक्स बन गया है जिसमें अजीत सिंह लिख, लिख, लिखा भी गया। एफ ट्वेल्व करके देख लीजिए, आपको H T M L attribute की तरह आपको यहाँ पर दिख भी रहा होगा। देख लीजिए कंसोल में आप आएंगे, देख लीजिए कंसोल में अभी एरर के बारे में मैं बताता हूँ एरर किस लिए है, ठीक है। अभी उतना आप लोग रिएक्ट जैसे पढ़े नहीं है इसलिए समझ में नहीं आएगा थोड़ा सा। देख लीजिए सारा चीज़ आ गया, एट्रीब्यूट है यहाँ पर, वैल्यू एट्रीब्यूट, नेम एट्रीब्यूट और आईडी एट्रीब्यूट, ठीक है। देख लीजिए ये एरर इसलिए दे रहा है कि हम लोग टेक्स्ट बॉक्स में वैल्यू को असाइन किए हुए हैं, वैल्यू को असाइन किए हुए हैं। तो ये बोल रहा है कि जब वैल्यू को असाइन किया है तो इसको चेंज करने के लिए या तो हम इसको इस पर एक हैंडलर लिखूं ऑन क्लिक या change event, change event text box पर होता है तो चेंज, या तो मैं चेंज इवेंट को यहाँ पर अप्लाई करूं या मैं यहाँ पर डिफॉल्ट वैल्यू डाल दूं। देखिए ये डिफॉल्ट वैल्यू डालने के लिए हमें बोल रहा है, ठीक है। तो अगर ये आप एरर नहीं लाना है तो आप यहाँ पर क्या, आप यहाँ पर चेंज इवेंट को लिख सकते हैं, change event C H on change, ये ऑन चेंज लिख सकते हैं, ठीक है। और अभी हटा दीजिए क्योंकि अभी हमने इवेंट को पढ़ाया नहीं है, तो आप सिंपली यहाँ पर क्या ले लीजिए, वैल्यू की जगह पर डिफॉल्ट वैल्यू, ठीक है। रिफ्रेश करिए, देख लीजिए अब कोई वो एरर नहीं आएगा, ठीक है। तो इस डिफॉल्ट वैल्यू क्यों डालना पड़ रहा है, इवेंट कैसे डालेंगे, ये सब अभी आने वाले वीडियो में हम लोगों आप लोगों को सब कुछ एक एक करके बताएंगे, ठीक है। तो ये सब क्या है, ये सब एट्रीब्यूट है। तो आप देख रहे हैं क्या कि यहाँ पर भी एट्रीब्यूट मैं वैसे ही अप्लाई कर रहा हूँ जैसे आप नॉर्मल एचटीएमएल में करते हैं, ठीक है, अगर मैं यहाँ पर मान लीजिए कि एक, एक और एट्रीब्यूट दे दूं, जैसे टैब इंडेक्स, देख लीजिए। अब देखिए अब यहाँ पर क्या है कि दो वर्ड है, है ना, डिफॉल्ट और वैल्यू, तो ये कैमल केस में है। देख लीजिए अगर मैं इस वी को स्मॉल में करता तो ये लोअर केस में है सब। ठीक है, अब मैं क्या करूंगा, अगर इसी को अगर मुझे H T M, H T M L में लगा, JSX में लिखनी है तो वी को मुझे कैपिटल में करना पड़ेगा, डेट इज कैमल केस, मतलब फर्स्ट वर्ड लोअर केस में और सेकंड वर्ड का जो दूसरा सेकंड वर्ड का वर्ड का जो फर्स्ट कैरेक्टर है उसको हमें कैपिटल लेटर में लिखना होगा। जैसे टैब इंडेक्स अगर आप HTML में लिखते तो ऐसे लिखते बिल्कुल लोअर केस में, लेकिन अगर हम JSX में लिख रहे हैं, देखिए सजेस्ट भी कर रहा है क्या कि आप कैमल केस में लिखिए। देखिए कैमल केस में क्या सेकेंड वर्ड का फर्स्ट कैरेक्टर कैपिटल लेटर में है। टैब इंडेक्स में मान लीजिए मैंने दे दिया क्या, देख लीजिए टैब इंडेक्स में मुझे देना है क्या, इसका मान लीजिए वन, वन देना है। ठीक है, देखिए तो वन हम अगर ऐसे दे देंगे तो ये तो स्ट्रिंग बन जाएगा। ठीक है, तो हमने आप लोगों को क्या बताया था कि स्ट्रिंग के अलावा स्ट्रिंग के अलावा अगर हमें कोई भी किसी भी टाइप का वैल्यू असाइन करना होता है तो हम लोग उसको एक्सप्रेशन में लिखते हैं। कर्ली ब्रेसेस लिखा हमने और यहाँ पर मैंने वन दे दिया, अब ये नंबर हो गया। ध्यान दीजिएगा, स्ट्रिंग के अलावा कोई भी अगर आप किसी भी डेटा टाइप का अगर वैल्यू असाइन करनी है तो एक्सप्रेशन के अंदर लिखनी है। ये आप लोग कहीं पर नोट करके लिख लीजिए। ठीक है, देख लीजिए अब टैब इंडेक्स आपका यहाँ पर आ गया। टैब इंडेक्स देखिए कोई एरर नहीं है। अगर आप यहाँ पर देखेंगे भी, यहाँ पर आकर देखिए तो टैब इंडेक्स देख लीजिए, जब HTML बना होगा इसका तो लोअर केस में बना होगा, देख लीजिए सब लोअर केस में, देख लीजिए टैब इंडेक्स जो डिफॉल्ट वैल्यू है ना वो JSX का पार्ट है न कि HTML का, इसलिए default default value default value जो है वो JSX का पार्ट है ना कि HTML का, इसलिए जब वो पार्स होगा HTML में तो डिफॉल्ट हट करके क्या बन गया, केवल वैल्यू। और देखिए टैब इंडेक्स जो कि हम कैमल केस में लिखे थे, तो जब HTML इसका जनरेट हुआ डोम में तो इसका क्या है, बिल्कुल लोअर केस में बना हुआ है। ठीक है, तो दो चीज आपने सीखा कि अप्लाई हमें एट्रीब्यूट JSX में भी एग्जैक्ट वैसे ही करनी है जैसे आप नॉर्मल HTML में लिखते हैं, बस ध्यान इतना रखना है कि यहाँ पर कैमल केस में लिखना है। देखिए सिंगल वर्ड है तो यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जैसे ही इसमें डबल वर्ड को मिलाकर के एट्रीब्यूट रहेगा तो इसको आपको कैमल केस में लिखना है। सपोज कर लीजिए जैसे यहाँ पर आप एक लेबल ले लीजिए, लेबल लिया हमने, ठीक है, लेबल में मान लीजिए मैं यहाँ पर देता हूँ क्या नेम, ठीक है, तो आप लोग का आइडिया है कि लेबल में क्या होता है, यहाँ पर एक हम लोग देते हैं क्या फॉर, ऐसे फॉर समझ सपोज करिए फॉर, फॉर में हम लोग दे देते हैं क्या, मान लीजिए दे दिया हमने नेम, ठीक है, फॉर में दे दिया हमने ये ये वाला नेम वाला वैल्यू यहाँ पर फुल नेम दे दिया मान लीजिए, जो भी है कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, अब देखिए अब ये जो फॉर है, अब ये चूंकि क्या है यहाँ से लेकर क्या आता है JSX का कोड, इसमें हम लोग जावास्क्रिप्ट को भी मिक्स करके कोड कर सकते हैं और एचटीएमएल का भी कोड करते हैं, ठीक है। अब बताइए ये जो फॉर है एचटीएमएल के अंदर फॉर एट्रीब्यूट, ये एट्रीब्यूट है, ये फॉर तो एचटीएमएल का भी पार्ट है और जावास्क्रिप्ट का भी पार्ट है। जावास्क्रिप्ट में भी हम लोग लूप चलाने के लिए फॉर लिखते हैं और ये एचटीएमएल का ही पार्ट है। तो अब रिएक्ट के कंपाइलर को कैसे समझ में आ गया कि ये फॉर लूप है? फॉर ये जो कीवर्ड है आपने जावास्क्रिप्ट वाला यूज किया हुआ है यहाँ पर या एचटीएमएल वाला है, ठीक है। हालांकि वो समझ जाएगा, देखिए समझ जाएगा, लेकिन हम खुद से बताएंगे। अगर आप खुद से नहीं बताएंगे तो समझ जाएगा, लेकिन आपको वो अलर्ट भी देगा, वो आपको अलर्ट भी देगा। देख लीजिए, अगर देख लीजिए मैं यहाँ पर अभी फॉर दिया हूँ, ठीक है, एरर नहीं देगा लेकिन वार्निंग देगा। देखिएगा यहाँ पर लेबल बाइंड हो गया, एरर नहीं दे दिया, लेकिन यहाँ पर आपको बताएगा कि फॉर के जगह पर S T M L for लिखा जाता है। देख लीजिए एच टी एम एल फॉर लिखने के लिए बोल रहा है, ये जो फॉर है ये एच टी एम एल का है। देखिए यहाँ पर क्या करेंगे हम लोग, कॉपी कमेंट, यहाँ पर लिखेंगे क्या, एच टी एम एल फॉर, इस तरीके से। देख लीजिए अब कोई वार्निंग मैसेज नहीं आएगा। रिफ्रेश कर दीजिए, देख लीजिए कोई वार्निंग मैसेज नहीं आएगा। आप इसका एच टी एम एल देखिएगा तो एच टी एम एल फॉर नहीं दिखेगा, केवल फॉर दिखेगा लेवल में। देख लीजिए केवल फॉर जब पार्स हुआ तो, क्योंकि एच टी एम एल में केवल फॉर है, एच टी एम एल फॉर तो होता ही नहीं है। क्योंकि देखिए दिक्कत क्या होता है, वो उन सारे जगह वो सारे एट्रीब्यूट जो कि एच टी एम एल और जावास्क्रिप्ट दोनों में अगर मैच कर गया वो नेम, ठीक है, तो दोनों में डिफ्रेंशिएट किया गया है, ठीक है। जैसे ये एच टी एम एल फॉर हो गया। अगर मान लीजिए कि मैं यहाँ पर एक क्लास लगा देता हूँ, सपोज कॉपी कमेंट है, सपोज कर लीजिए कि मैं यहाँ पर एक क्लास लगा देता हूँ। देखिए अब ये क्लास क्लास ये क्लास क्या है भाई, क्लास देख लीजिए, ये क्लास हम लोग एच टी एम एल में सी एस एस अप्लाई करने के लिए यूज में लेते हैं, और ये क्लास आपका जावास्क्रिप्ट में भी होता है। तो फिर हो गया कंफ्यूजन ना। अगर देख लीजिए, अगर मैंने यहाँ पर भी कोई क्लास का नाम अभी यूज नहीं किया, देख लीजिए अब फिर भी ये एरर दे रहा होगा कंसोल में, बता रहा है कि डिड यू, देखिए invalid DOM property class, did you mean class name. अब इसको क्लास नेम बनाया गया है, क्लास नेम कैमल केस में लिखना होगा आप लोगों को। जब भी दो वर्ड बनेगा तो कैमल केस में, देखिए यहाँ पर भी दो वर्ड है, कैमल केस में लिखा हुआ है, एफ कैपिटल में है, यहाँ पर भी एन कैपिटल में है। देख लीजिए अब वो एरर नहीं आएगा, रिफ्रेश कर दिया वो एरर खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्लास क्या है, सी एस एस वाला क्लास है, ठीक है। अब अगर सपोज कर देखिए मैं यहाँ पर आप लोगों को एक क्लास अप्लाई करके दिखाता भी हूँ। मान लीजिए मैं यहाँ पर एक दे दिया क्या ऐप डॉट सी एस एस, ठीक है, और यहाँ पर मान लीजिए T I T L title दे दिया हमने, टाइटल दे दिया हमने, ठीक है। और यहाँ पर क्या दे दिया मैंने, कलर दे देता हूँ, कलर में दे दिया हमने आर ई, कलर में दे दिया हमने आर ई डी रेड, बस। अब ये सी एस एस मैं यहाँ पर इंपोर्ट कर दूंगा, I M P dot import dot slash app dot C S S, ठीक है। और यहाँ पर क्या नाम दिया हमने, T I T L E title, class का नेम, या ये वाला उठा करके, ये वाला उठा करके मैं क्लास का नेम यहाँ पर डाल दिया, ठीक है। देख लीजिए ये रेड कलर में आएगा, रेड कलर में देख लीजिए आ गया, ठीक है, तो ये सब एट्रीब्यूट है, ये एट्रीब्यूट है, ये एट्रीब्यूट है, ये एट्रीब्यूट, ये सब एट्रीब्यूट है। ठीक है, तो आप लोगों को बस ध्यान क्या देना है कि अप्लाई करने का जो तरीका हो जस्ट लाइक एचटीएमएल की तरह ही है। जैसे आप लोग नॉर्मल एचटीएमएल में हम लोग एट्रीब्यूट अप्लाई करते हैं, वैसे ही यहाँ पर भी अप्लाई करनी है। ठीक है, बस नेमिंग कन्वेंशन का ध्यान में रखना है कि यहाँ पर आपको कैमल केस में लिखनी है, और जो कीवर्ड मैच कर रहा है एचटीएमएल में और जावास्क्रिप्ट में दोनों के एट्रीब्यूट में, तो उसको अलग अलग नाम दिया गया है। जैसे फॉर के लिए एचटीएमएल फॉर, क्लास के लिए क्लास नेम। ठीक है, इस तरीके से आने वाले दिनों में हम आप लोग को धीरे धीरे करके एक एक चीज सब कुछ बताते रहेंगे कि और कहाँ कहाँ किस किस एट्रीब्यूट का नाम चेंज करना पड़ेगा आपको। ठीक है, तो आई थिंक आप लोगों को समझ में आया होगा। अब देखिए, जैसे कि मान लीजिए ये तो रहा क्या कि ये सब बिल्ट इन बिल्ट इन एट्रीब्यूट्स हैं। अगर हमें अपना कस्टम एट्रीब्यूट भी बनाना होगा तो कैसे बनाएंगे, देख लीजिए। मान लीजिए कि मैं यहाँ पर अपना कोई एट्रीब्यूट, जैसे कि मैं दिया क्या माई माई एटर, तो मैं इसका भी नाम क्या दूंगा, ऐसे दूंगा कैमल केस में माई एटर नाम दे दिया, माई एटर, और यहाँ पर दे देता हूँ क्या, सपोज कर लीजिए साहो, साहो सब दे दिया, ये भी एट्रीब्यूट है, देख लीजिए एरर आ गया। ठीक है, देखिए क्या बता रहा है कि React does not recognise the my attr props on DOM. अब ये इसको नहीं मिल रहा है, देख लीजिए क्या बोल रहा है, लोअर केस में लिखिए, कैमल केस में नहीं लिखना है, लोअर केस में इसको। ठीक है, अब जैसे ही इसको लोअर केस में करेंगे, देख लीजिए एटर को ए स्मॉल में कर दिया, लोअर केस में कर दिया, देखिए अब एरर खत्म। अगर आप यहाँ पर आएंगे भी देख लीजिए तो यहाँ पर क्या मिलेगा, माई एटर, यानी कि जो आपका कस्टम है, कस्टम एट्रीब्यूट को कैमल केस में नहीं लिखना है, लोअर केस में लिखना है। दूसरी चीज कि जब आप ऐसे लिख रहे हैं तो नेमिंग कन्वेंशन का आप लोग ध्यान में रख लीजिए। ठीक है, थोड़ा सा हम लोग मतलब ये रिकमेंडेशन है कि जब भी हम लोग अपना कस्टम एट्रीब्यूट बनाए तो डेटा हाइफन प्रीफिक्स के साथ, D A T A data hyphen ऐसे लगा देते हैं, ताकि पता लग जाए एक बार एक बार देखने में ये हमारा कस्टम एट्रीब्यूट है। ठीक है, देख लीजिए कोई एरर नहीं आएगा। और आपको यहाँ पर एच टी एम एल देख लीजिए डेटा हाइफन माई इतना, ये आपके कस्टम एट्रीब्यूट का नाम हो गया। ठीक है, डेटा हाइफन प्रीफिक्स के साथ हम लोग अपना कस्टम एट्रीब्यूट React JS में बनाते हैं। ठीक है, तो आई थिंक आप लोगों को समझ में आया होगा कि बिल्ट इन एट्रीब्यूट के लिए क्या रूल्स हैं, कस्टम एट्रीब्यूट कैसे बनाएंगे, कैमल केस क्या होता है। ठीक है, तो अब दुनिया का कोई भी एचटीएमएल का कोड का कोई भी एट्रीब्यूट होगा आप जेएसएस में कैसे अप्लाई करेंगे, ये आज के वीडियो में आप लोगों को अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। फिर भी अगर आप लोगों के mind में अगर कोई भी डाउट होगा किसी भी प्रकार का, ठीक है, तो आप लोग वीडियो में कमेंट करिए, जहां पर कि हम आपका क्वेश्चन का आंसर देंगे। और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो का लाइक करना ना भूलें और अपने दोस्तों में भी शेयर करिए ताकि सबको React JS लेटेस्ट वर्जन सीखने का मौका मिले। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में जेएसएस के किसी न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू सो मच.